गुड मॉर्निंग साथियों, मैं सोम शर्मा एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं IQ IQ Rankers के इस प्लेटफॉर्म पे। ठीक है, तो मैं आज आपको staticgk की ये दूसरी क्लास है। staticgk में हम आप आज मिलिट्री एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है, जिसके भी एक दो प्रश्न हर एक एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ठीक है, एक प्रश्न तो लगभग तय है, हर एक एग्जाम्स में पूछा जाता है, चाहे एग्जाम आप एसएससी का दे रहे हो, SSC GD, UP police constable, ठीक है, और यूपीएसआई, कोई भी एग्जाम अगर आप दे रहे हैं तो यहाँ से एक प्रश्न बनता है बनता है। ठीक है, तो आते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न क्या है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि जो हरिमऊ शक्ति अभ्यास है ये किन देशों के बीच में होता है। ठीक है, हरिमऊ शक्ति जो एक्सरसाइज है, मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये किन दो देशों के बीच में होता है। ठीक है, तो हरिमऊ शक्ति जो है भारत और मलेशिया के बीच में होता है। ठीक है, किस किस के बीच में होता है बेटा? भारत और मलेशिया के बीच में हरिमऊ शक्ति होता है। और ये जो हरिमऊ शक्ति का आयोजन है ये भारत के उमरोई, ठीक है, भारत के उमरोई, ये मेघालय में जगह पड़ती है उमरोई, वहां पर ये किया गया मेघालय में। ठीक है, तो भारत के उमरोई मेघालय में इसका आयोजन किया गया। वह ये जो एक्सरसाइज है किस सेना की एक्सरसाइज है, ठीक है, किस सेना की है, तो ये थल सेना की है। ठीक है, किसकी है बेटा? थल सेना की है। बढ़ते हैं अगले एक्सरसाइज की ओर। अगला जो हमारा संयुक्त एक्सरसाइज है, ठीक है, संयुक्त सैन्य एक्सरसाइज संप्रति, ठीक है, ग्यारहवां संप्रति 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? ठीक है, संप्रति जो एक्सरसाइज है वो किन देशों के बीच में होता है? संप्रति हमेशा याद रखिएगा भारत और बांग्लादेश के बीच में जो मिलिट्री एक्सरसाइज होती है उसका नाम संप्रति है। ठीक है, और इसका जो संस्करण था ये ग्यारहवां संस्करण था। ठीक है, 2023 में इसका ग्यारहवां संस्करण था, जो कि ये भी उमरोई मेघालय में हुआ। ठीक है, भारत और बांग्लादेश का। ठीक है, किसका है ये? भारत और बांग्लादेश का है। क्लियर, समझ में आ रहा है? ये थल सेना की एक्सरसाइज है, ठीक है, आर्मी की ज्वाइंट एक्सरसाइज। ठीक है, बढ़ते हैं अगले एक्सरसाइज की ओर। अगला एक्सरसाइज है ऑस्ट्रेलिया इंडेक्स। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया इंडेक्स, ठीक है, इसका शॉर्ट फॉर्म है ऑस इंडेक्स। ठीक है, अब इसमें देखो ट्रिक आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा। ऑस इंडेक्स मतलब ऑस से ऑस्ट्रेलिया, आई से इंडेक्स से इंडिया। ठीक है, तो ये जो एक्सरसाइज है किन दोनों दो देशों के बीच में हुई है? ऑस्ट्रेलिया और इंडिया। ठीक है, ये 2023 में इसका जो ज्वाइंट एक्सरसाइज हुई है ये ऑस्ट्रेलिया इंडेक्स 2023 में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुई है। ठीक है, और इसका जो स्थान है सिडनी ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, इसका जगह कहाँ है? सिडनी ऑस्ट्रेलिया में एक जगह है सिडनी, वहां पर ये मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है। ठीक है, किन सेनाओं के बीच में हुई है? ये नेवी की एक्सरसाइज है। ठीक है, प्रश्न आपसे ये भी पूछ सकता है ऑस इंडेक्स किस से रिलेटेड है, ठीक है, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, ठीक है, कोस्ट गार्ड, तो ये नेवी की एक्सरसाइज है, ठीक है, मेनली ये नेवी की है। ये हमारी भारतीय नौसेना और ऑस्ट्रेलियाई नौसेना के बीच में सिडनी में आयोजित हुई है, ठीक है, ऑस इंडेक्स 2023। अगली जो हमारी मिलिट्री एक्सरसाइज है इसका नाम है सिम्बेक्स, ठीक है, सिम्बेक्स 2023, ठीक है। सिम्बेक्स जो है भारत और सिंगापुर के बीच में होती है। सिम्बेक्स किसके बीच में होती है? भारत और सिंगापुर के बीच में होती है। स्थान इसका सिंगापुर था और ये भी नेवी की एक्सरसाइज थी, ठीक है, ये भी किसकी एक्सरसाइज थी? नेवी की एक्सरसाइज थी, नौसेना की एक्सरसाइज थी। भारतीय नौसेना और सिंगापुर की नौसेना के बीच में जो संयुक्त अभ्यास हुआ है जिसका नाम है सिम्बेक्स, ठीक है। बढ़ते हैं अगली मिलिट्री एक्सरसाइज की ओर। अगला जो हमारा मिलिट्री एक्सरसाइज है 21वां वरुण अभ्यास 2023, ठीक है। जब भी वरुण की बात करेंगे, ठीक है, वरुण की बात करें, ठीक है, तो वो हमेशा आंसर क्या होता है? वरुण फ्रांस, ठीक है। तो फ्रांस, भारत और फ्रांस के बीच में वरुण, ठीक है, तो इसको याद रखेंगे। भारत और फ्रांस के बीच में जो एक्सरसाइज होती है, मिलिट्री एक्सरसाइज, उसका नाम क्या है? वरुण, ठीक है। और ये भी किसके बीच में हुई है? नौसेना, ठीक है, ये भी किसकी एक्सरसाइज है? नौसेना की, नेवी के बीच में हुई है। भारतीय नेवी और फ्रांस की जो नौसेना है उसके बीच में ये अभ्यास आयोजित हुआ है और इसका जो स्थान है अरब सागर में, ठीक है। कहाँ हुआ है ये? अरेबियन सी में हुआ है, अरेबियन सी। बढ़ते हैं अगली मिलिट्री एक्सरसाइज की ओर। अगला जो हमारा मिलिट्री एक्सरसाइज है 27वां मालाबार युद्ध अभ्यास, ठीक है। ये सभी 2023 के इंपोर्टेंट संयुक्त अभ्यास हैं जो 2023 में आयोजित हुए हैं, ठीक है। यहीं से आपका कोई ना कोई एक प्रश्न आपके एग्जाम्स में बनेगा, ठीक है। किसी भी रूप में आपसे अगर संस्करण भी पूछ सकता है तो संस्करण भी आप याद रखेंगे। पूछ सकता है कि मालाबार का कौन सा संस्करण 2023 में आयोजित हुआ, तो संस्करण कौन सा था? ये 27वां संस्करण था, ठीक है, 27वां एडिशन था मालाबार युद्ध अभ्यास 2023, ठीक है। ये क्वाड देशों द्वारा होता है। क्वाड का मतलब होता है चार देशों के बीच में होता है, ठीक है। इसमें जो चार देशों की सेनाएं आपस में युद्धाभ्यास करती हैं जिसका नाम है क्वाड, ठीक है। अब इसमें क्वाड में ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर, ठीक है, ये कहाँ आयोजित हुआ? ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर, ठीक है। जो ईस्टर्न कोस्ट है ऑस्ट्रेलिया का, वहां पर इसका आयोजन होता है, ठीक है। और ये भी नौसेना, ये नेवी की एक्सरसाइज है, ठीक है, नेवी। बढ़ते हैं अगली मिलिट्री एक्सरसाइज की ओर, ठीक है। अगली मिलिट्री एक्सरसाइज है हमारी, देखिएगा, नोमाडिक एलिफेंट 2023, ठीक है।
नोमाडिक एलिफेंट, ठीक है, नोमाडिक एलिफेंट 2023 ये भारत मंगोलिया के बीच में होती है। किसके बीच में होती है? भारत और मंगोलिया के बीच में होती है और ये मंगोलिया में ही आयोजित हुई थी। कहाँ हुई थी? मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर में, ठीक है, मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर में ये आयोजित हुई थी और ये थल सेना की एक्सरसाइज थी, ठीक है। ये किसकी एक्सरसाइज थी? थल सेना, आर्मी की। समझ में आ रहा है आपको? तो आप एक इसका जो नोमैडिक एलिफेंट, ठीक है, नोमैडिक एलिफेंट जो है, ठीक है, इस टाइप से कोई ना कोई ट्रिक बनाइए अपने दिमाग में। नोमैडिक एलिफेंट मंगोलिया, ठीक है, जो मंगोल थे, मंगोल प्रजाति थी, ठीक है, वो किस प्रकार की थी? मंगोल प्रजाति, ठीक है, ऐसी कोई ना कोई आप ट्रिक रखिए दिमाग में, ठीक है, मंगोल से और एलिफेंट के बीच में संबंध बनाइए तो यहाँ से आपको लर्न हो जाएगा। देखिए हम जो एक्सरसाइज याद करते हैं, एक तो कंफर्म है भारत के बीच की ही करेंगे, भारत और जो अन्य देश के साथ एक्सरसाइज हुई होगी उसी को हम याद करेंगे क्योंकि हमारे प्रश्न वहीं से बनेगा, ठीक है। तो भारत तो कंफर्म रहेगा, दूसरा देश कैसे याद करें, ठीक है, दूसरा सेकंड देश कैसे याद करें, तो मंगोल से एलिफेंट को रिलेट करिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले मिलिट्री एक्सरसाइज की ओर। संयुक्त अभ्यास जिम्बैक्स 2023, ठीक है, सातवां जिम्बैक्स 2023 जो हुआ था भारत और जापान पे। अब जिम्बैक्स में देखो, जे से आप बनाइए जापान, ठीक है, जे से क्या है यहाँ पर जापान, और आई से क्या है यहाँ पर India. Japan India military exercise, Japan India military exercise 2023, ठीक है, ये भारत और जापान के बीच में हुई है। कहाँ हुई है? विशाखापट्टनम में। कहाँ हुई है बेटा? विशाखापट्टनम में इसका आयोजन हुआ है, भारत और जापान के बीच में हुई है। इसका संस्करण था सातवां संस्करण था। ये कौन सा संस्करण था? सातवां, सेवेंथ एडिशन था, ठीक है, विशाखापट्टनम में। और ये किसकी एक्सरसाइज है? नौसेना की है, ठीक है, नौसेना मीन्स नेवी की। क्लियर? मतलब भारतीय नेवी, भारतीय नौसेना और जापान की नौसेना के बीच में एक संयुक्त अभ्यास होता है जिसका नाम क्या है? जिम्बैक्स। क्लियर? समझ में आ रहा है आपको? बढ़ते हैं अगली मिलिट्री एक्सरसाइज की ओर। नेक्स्ट जो हमारी मिलिट्री एक्सरसाइज है सुरक्षा ब्रांड 2023, ठीक है, सुरक्षा ब्रांड 2023, ठीक है। ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है चीन, रूस और ईरान, ठीक है, चीन, रूस और ईरान, इन तीन देशों के बीच में हुई है और ये आयोजित होती है ओमान की खाड़ी में, ठीक है, गल्फ ऑफ ओमान, गल्फ ऑफ ओमान में ये आयोजित हुई है और ये आपकी नेवी की एक्सरसाइज है, ठीक है। किसकी है ये? नेवी की, नौसेना की ये संयुक्त अभ्यास है, ये नौसेना का संयुक्त अभ्यास है। सुरक्षा ब्रांड 2023, ठीक है, सुरक्षा ब्रांड 2023 चीन, रूस, ईरान, कहाँ आयोजित हुआ है? ओमान की खाड़ी में। बढ़ते हैं अगले एक्सरसाइज की ओर। अगली जो एक्सरसाइज है खान क्वेस्ट एक्सरसाइज 2023, ठीक है, खान क्वेस्ट एक्सरसाइज 2023 ये बहुराष्ट्रीय देशों के बीच में हुई है, मतलब मल्टीपल नेशंस ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, भारत ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। तो इसमें हम ये जो हुई थी आपकी, ठीक है, मंगोलिया में हुई है, ठीक है, कहाँ हुई है ये? मंगोलिया में हुई है। तो इसमें इंडिया, चाइना, मंगोलिया, ठीक है, ये देशों ने इसमें क्या किया था, भाग लिया था। और किन देशों, किन सेनाओं के बीच में होती है ये? थल सेना के बीच में होती है, ठीक है। किन किन सेना के बीच में हुई है? थल सेना के बीच में, ठीक है। ये आर्मी की एक्सरसाइज है। बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की ओर। नेक्स्ट एक्सरसाइज देखिएगा, बारहवां एक्वेरियन अभ्यास, ठीक है। एक्वेरियन बहुत इंपॉर्टेंट है और करंट अफेयर के लिहाज से इसके पूछे जाने की प्रबल संभावना है, क्योंकि अभी भारत मालदीव इशू चल रहा है, ठीक है। भारत मालदीव जो विवाद है, ठीक है, सुर्खियों में है, ठीक है। तो भारत मालदीव के बीच में जो एक्सरसाइज हुई है उसका नाम क्या है? एक्वेरियन, ठीक है। बारहवां एक्वेरियन अभ्यास 2023 ये भारत और मालदीव के बीच में हुई है। ये चौबटिया उत्तराखंड में हुई थी, ठीक है। ये जगह है चौबटिया उत्तराखंड में, वहां पर ही इसका आयोजन हुआ है। और ये थल सेना की एक्सरसाइज है। किसकी एक्सरसाइज है ये? थल सेना की। क्लियर है, समझ में आ रहा है आपको, ठीक है। बढ़ते हैं अगले एक्सरसाइज को। अगली एक्सरसाइज देखिएगा, ये भी मालदीव के बीच में है, ठीक है, भारत और मालदीव की। पहली मैंने अभी बताया एक्वेरियन, एक्वेरियन, और दूसरी जो है एकात, एक था, ठीक है, एक था, ठीक है। ये दूसरी एक्सरसाइज है, ये नौसेना की है और वो एक्वेरियन किसकी थी? थल सेना की थी, याद रखें, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। ये थल सेना की थी, थल सेना की, ठीक है, और ये नौसेना की, नेवी की। क्लियर है। इस स्थान इसका मालदीव था, ठीक है, ये मालदीव में ही आयोजित हुई थी और एक्वेरियन चौबटिया उत्तराखंड में आयोजित हुई थी। क्लियर है। बढ़ते हैं अगले मिलिट्री एक्सरसाइज की ओर। अगला जो हमारा मिलिट्री एक्सरसाइज है सुदर्शन शक्ति, ठीक है, सुदर्शन शक्ति 2023 भारत सेना के सप्त शक्ति कमान, ठीक है, ये हमारी भारतीय सेनाओं के बीच में हुई, ठीक है, ये हमारे ये किसी देश के बीच में नहीं हुई है। हमारी जो सेनाएं हैं, ठीक है, हमारी सेनाएं भी मॉक ड्रिल करती रहती हैं, हमारी सेनाएं भी अपने हथियारों का परीक्षण करती रहती हैं। तो ये जो एक्सरसाइज है ये हमारी भारतीय सेनाओं ने, ठीक है, भारतीय सेना के सप्त शक्ति इसका प्रदर्शन किया गया था राजस्थान और पंजाब में, ठीक है, स्थान इसका क्या था, राजस्थान और पंजाब में, ठीक है, ये किसी देश के बीच में नहीं हुई थी, ठीक है। ये जो एक्सरसाइज है ये भारतीय सेना की सप्त शक्ति प्रदर्शन होता है, ठीक है, जिसमें भारतीय सेना अपना शक्ति प्रदर्शन करती है, ठीक है। ये पंजाब और राजस्थान में इसका आयोजन हुआ था। बढ़ते हैं अगले एक्सरसाइज की ओर। अगला एक्सरसाइज है टाइगर शार्क 40 एक्सरसाइज, ठीक है। टाइगर शार्क जो होती है ये बांग्लादेश और अमेरिका के बीच में होती है, ठीक है, क्योंकि हमारे जो नेबरिंग कंट्री, जो पड़ोसी देश हैं, ठीक है, पड़ोसी देशों में एक बांग्लादेश भी है, हमारा पड़ोसी देश है, ठीक है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं। अगर पड़ोसी देशों में भी कोई भी इवेंट हो रही है, ठीक है, तो हम हमें भी उसको पढ़ना पड़ता है, ठीक है। और बांग्लादेश और अमेरिका के बीच में जो टाइगर शक्ति 40 का आयोजन हुआ है, ठीक है, ये बांग्लादेश और अमेरिका के बीच में, ये बांग्लादेश में एक जगह पड़ती है चट्टोग्राम, ठीक है, कहाँ हुआ, चट्टोग्राम, और ये नौसेना की एक्सरसाइज है, ठीक है, किसकी है, नौसेना की, नेवी की, ठीक है। बढ़ते हैं अगली मिलिट्री एक्सरसाइज की ओर। नेक्स्ट देखिएगा अल मोहिद अल हिंदी 2023, ठीक है, अल मोहिद अल हिंदी 2023 जो हुई है भारतीय नौसेना और सऊदी अरब के बीच में, ठीक है, ये भारतीय नौसेना, ठीक है, और, और सऊदी अरब के बीच में होने वाली एक्सरसाइज है, इसका नाम क्या है, अल मोहिद अल हिंदी, ठीक है, आपको नाम से ही समझ में आ गया होगा, कोई ना कोई ये अरेबियन कंट्री से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये जो कंट्री का नाम है सऊदी अरब, ठीक है, ये सऊदी अरब में आयोजित हुई थी, ठीक है, ये सऊदी अरब में ही जगह है जुबैल, वहां पर ये इसका आयोजन हुआ था, ठीक है। तो बढ़ते हैं आज की आ, ये नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारे पास, चौथा समुद्र शक्ति 2023, ठीक है, समुद्र शक्ति एक्सरसाइज का नाम है समुद्र शक्ति, ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में हुई है, ठीक है, भारत और इंडोनेशिया के बीच में समुद्र शक्ति 2023, इसकी जो जगह है बाटम इंडोनेशिया, और ये भी किसकी एक्सरसाइज थी, नौसेना की एक्सरसाइज थी, ठीक है, भारतीय नौसेना और इंडोनेशियाई नौसेना के बीच में इसका आयोजन हुआ है, ठीक है। बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की ओर। अगली एक्सरसाइज देखिएगा कॉर्पेट 2023, ये भारत और थाईलैंड के बीच में होता है, ठीक है, कॉर्पेट, कॉर्पेट 2023 किस किस के बीच में होता है, इंडिया और थाईलैंड, इंडिया और थाईलैंड के बीच में आयोजन हुआ है इसका, ठीक है, अंडमान सागर में, ठीक है, कहाँ पर? अंडमान सागर में। और ये भी एक नेवी नेवल एक्सरसाइज है, ठीक है, नौसेना की। नेक्स्ट देखिएगा अजय वॉरियर, ठीक है, Ajay warrior very very important exercise है, ठीक है, अजय वॉरियर, ठीक है, अजय वॉरियर कई बार पूछा भी गया है एग्जाम्स में। भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में जो होने वाली एक्सरसाइज है जिसका नाम क्या है? अजय वॉरियर। अजय वॉरियर का आयोजन सेलिवसरी प्लेन्स यूके, ठीक है, ये यूनाइटेड किंगडम में ही इसका आयोजन हुआ है। इसमें जो सेनाएं भाग लेती हैं, हमारी भारतीय थल सेना ने इसमें भाग लिया था, ठीक है। बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की ओर। अगली एक्सरसाइज देखिएगा, अभ्यास इनोक्चियोस 2023, ठीक है, ये बहुराष्ट्रीय अभ्यास है जिसमें कई सारी कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं, बहुत सारे देशों देशों की सेना इसमें भाग लेती हैं, ठीक है, जिसमें इंडिया भी शामिल है, ठीक है। मैं आपको ये एक्सरसाइज इसलिए भी करा रहा हूँ क्योंकि इंडिया ने इसमें भाग लिया था, ठीक है। अगर जो भी बहुराष्ट्रीय अभ्यास में इसमें बताया है मैंने, ठीक है, तो भारतीय सेनाओं ने इसमें भाग लिया है, ठीक है, इसीलिए आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि अभ्यास इनोचेक्स 2023 किन देशों के बीच में हुआ है, तो ये आपका मल्टीपल कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट करते हैं जिसमें भारत भी शामिल होता है, ठीक है, जिसमें भारत भी शामिल होता है। ये कहाँ आयोजित हुई थी? ग्रीस में, ठीक है, कहाँ आयोजित हुई थी? ग्रीस में। और ये वायुसेना की एक्सरसाइज है, ठीक है, ये एयरफोर्स की एक्सरसाइज है। बढ़ते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज की ओर, कोप इंडिया 2023, ठीक है, कोप इंडिया का आयोजन जो हुआ है भारत और अमेरिका के बीच में हुआ है। कोप इंडिया भारत और अमेरिका, ठीक है, ये जगह है अर्जुन सिंह पानागढ़, ठीक है, आगरा में, ठीक है। और ये जो एक्सरसाइज हुई है एयरफोर्स की होती है, कोप इंडिया एयरफोर्स की मिलिट्री एक्सरसाइज है, ठीक है, किसकी है? एयरफोर्स की ज्वाइंट एक्सरसाइज है, ठीक है, कोप इंडिया। नेक्स्ट देखिएगा सिलीनेक्स, ठीक है, सिलीनेक्स 2023, सिलीनेक्स एक्सएल फॉर श्रीलंका और आई से इंडिया, ठीक है, इंडिया, एन से नेवल मतलब नौसेना और एक्साइज 2023, ठीक है। तो ये भारत और श्रीलंका के बीच में सिलीनेक्स होती है, ठीक है, ये नौसेना की एक्सरसाइज है और इसका आयोजन कोलंबो में हुआ है। कहाँ हुआ है? कोलंबो में इसका आयोजन हुआ है, ठीक है। बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की ओर। नेक्स्ट एक्सरसाइज देखें, एफ इंडेक्स 2023, ठीक है, एफ इंडेक्स 2023 ये अफ्रीकी महाद्वीप के 23 देश इसमें शामिल होते हैं, ठीक है। जो अफ्रीका कंटिनेंट है इसके 23 कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, भारत के साथ इसकी एक्सरसाइज होती है और ये भी थल सेना की एक्सरसाइज है। इसका आयोजन पुणे महाराष्ट्र में किया गया, ठीक है, इसका आयोजन कहाँ किया गया? पुणे महाराष्ट्र में किया गया। बढ़ते हैं अगली एक्सरसाइज की ओर, फ्रिंज एक्स 2023, ठीक है, यहाँ से देखिए एफ आर से फ्रांस बनेगा आपका, आई से इंडिया बनेगा, ठीक है। और एक्साइज 2023 ये तिरुवनंतपुरम केरल में आयोजित हुई थी और ये थल सेना की एक्साइज है। किसकी एक्साइज है बेटा? है थल सेना की एक्साइज है, ठीक है, आर्मी की एक्साइज है फ्रांस और इंडिया के बीच में, ठीक है। तो ये थी आज की एक्साइज, ठीक है। जो भी एक्साइज मैंने आपको बताई ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक्साइज है जो आपके प्रश्न बनने की संभावना रहती है, एसएससी हो या यूपी कांस्टेबल, ठीक है, कोई भी एग्जाम वनडे एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं, मिलिट्री एक्साइज से एक प्रश्न आपका बनता है, ठीक है। मैं आपको इसी तरह से staticgk के जो भी टॉपिक्स होते हैं, जैसे सूचकांक का होगा, इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण दिवस, ठीक है, एक एक करके आपको वीडियो यहाँ पर अपलोड होती रहेगी, ठीक है। आप प्लेलिस्ट में जाकर staticgk की वीडियोस को देखिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। हमारे प्लेटफॉर्म पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। आ, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।